अबी हम सोन प्राक के पार्किन में कौँच चुके हैं यहाँ पर हमारा टेक्सी रोग दिये गया है आगे गौरी कुण तक जाने माला था लेकिन गौरी कुण तक नहीं जा रहा है आज पुरा जाम लगा हुआ है इतने भी टोकन गाडिया है उनको भी जाने नहीं दिया जा सोन प्रयाक से हम निकल चुके हैं गौरी कोंड के लिए यहां से अभी गौरी कोंड जा रहा है पैदल पैदल लगभग पांच किलोमेटर के आसपास है सुबह के साड़े छे हो रहे हैं और अभी गौरी कोंड पहुंचते ही आपको डोली दिखाएंगे डोली का जर्शन करें मैं के देखें वाई सोन प्रयाक से ही लाइन लगा हुआ यार मिन्टशा लबा लगा हुआ है और है और जो-जो जो जिस जीट का यात्रा रे crosses में कर ना है साइद उनका चेक हो रहा है यह हैं से पूरा देखें लंबा लाईन लगा हुआ हर हर महादेफ, तो अपना यात्रा शुरूर हो चुका है, हर हर महादेफ, अब रुको, पांच मिनट दो, उनको बला ले एक बद, उट जा मैं कर रहा हूं, यह से रुदर प्यार से, हर हर महादेफ, तो अभी हम चेकिंग पॉइंट से बाहर आ चुके हैं इधर, और यहां से गौरी कुंट तक ट्रेकिंग स्टार्ट हो चुका है, लगभग पांच किलो मिटर का, और भाई, उधर आप राइट साड में देख सकते हैं, मंदापी नदी का रिवर व्यू, अभी आपको आगे लेकर चलते हैं, गौरी कुंट तक, तो भाई, सुबह से अपना ट्रेकिंग स्टार्ट कर दिया है, देख सकते हैं, आप लिखा हुआ है, कि दार नाथ धाम में सभी स्था धालूओ का स्वाधत है, और यहां से पुरा लंबा लाइन लगा हुआ है, यह वाला एक एक करके सभी यात्रियों को टेक्सियं बठा जा रहा है, और गौरी कुंट तक छोड़ा जा रहा है, यात्रा पास की बात करूं, रजिस्ट्रेशन की बात करूं, तो अभी तक किसी भी तरह का रजिस्ट्रेशन चेकिंग नहीं हुआ है, अब देखते हैं, और आगे क् सब्चर सब जाते जाने लगतार, देख सकते हैं, सोन पर आक के बीच ब्रीज के पास पहुंच चुके हैं, और यहां से ही यह लंबा लाइन लगा हुआ है, यह जो लाइन आपको दिखाए दे रहे, यह पुरा टैक्सि के लिए लाइन लगा हुआ है, और यह देखे है, प सब्चर से 10 जुन तक विसाल भंडारा होने वाला है, और ब्रीज के उस पार आप देख सकते हैं, लैन से पुरा टैक्सि लगी हुई है, जो गोरी कुन तक छोड़ रही है, सबी कोड़, बाकि आप इधर का विव देख सकते हैं, इधर पुरा मंदाकनी रिवर जो है, वो बार टैक्सी आपको सोन पर आके इस वाले बृज से आगे मिलेगा, और टैक्सी कराया, वगर आपको मैं आगे बताऊँगा, आगे सब चीज बताऊँगा, देखे भाई, यहां से बरिकेट है और एक-एक करके सभी टैक्सी निकलते जा रही है, गोरी कुन के लिए, अब ह लेकोन के लिए टेक्सी बेट गे हैं और यहां से उतर चुके हैं और इस लोकीशन पर पाउच चुके हैं जहां से अब पैदल यातरा शुरू होने वाला है कि देख सकते हैं लागातार गाड़िया आते जा रही है और जाते जा रही है पाइमिंग के बाद करूं तो अभी हो रहे हैं सुबा के 7 बच के 40 मिनिट ठोड़ा लेट हो गया हूं मैं और मेरा टार्गिट है हर पाल की तरह इस साल भी डोली के साथ जाने का लेखते हैं आप क iqp görev करपाते अनी कर पतें कोशिश कर रहा हूं कि जितना जल्दी हो सेगे डोली कवर कर सको जारा देखो हैाउ ना खूपसूरत मादिया इंखर मन्दात्नी नंदी वह रही है लोड़े खचर वाले सब जाते जा रहे हैं और लगेज-बगेज वालार्आ है संब उपर जा और लगतार छे मैनों तक खुले रहेंगे तो देखिए पुछ प्राइब से महाल है यहां से पूरा पैदाल ट्रैकिंग इस्टार्ट हो चुका है यहां हम पहुंच चुके अपनी डेस्टनेशन के पास और यहां से जो केदानात का ट्रैकिंग रहा है वह 22 किलमेटर का है लि और यहां से लगभग 16 km लिखा हुआ है लेकिन 22 km कर ट्रेकिंग है अब चलते हैं अंदर बस बाबा महादेव का नाम लेकर ट्रेकिंग स्टार्ट कर दिया है देखे सब घोडे खचर आते जा रहे हैं रीचे भी और उपर भी जाते जा रहे हैं और यहार अभी सही सांस ज्या सब्सक्राद हो गया है और बागी देख सकते हैं रास्ते भर में पुरे घोडे खचर हैं बस कुछी किलमेटर और उसके बाद गौरी कुन आने वाला है यहां पर पुरे घोडे खचर खड़े हुए हैं और सब जितने भी दुकान दार है सब अपने अपने समान पर ले जात सब्सक्राइब में आपको वाटरफॉल दिखने को में जगे हैं अब बस्ट्रेकिंग स्टार्ट है वाई अब अब तो है गौरी कुन पांची के हैं आम देख सकते हैं पुरा यह गौरी कुन का वहान पार्किंग इस्ताल है कुछ कुछ लोग यहां पर अपना अपना अपकिदार की डोली अब निकलने वाली है देखते हैं क्या अपडेट है डोली निकल गया है या कि निकलने वाली देखते हैं इधर राइड साइड में एक और रास्ते है जो गौरी कुन का गरम कुण लेकर जाता है कि अब अब हम आपको गौरी कुन का विव दिखाता हूं क्योंकि डोली तो कवर नहीं कर पाएंगे बहुत तो आउपर निकल चुका है साथ बजे से डोली निकल चुका है मैं थोड़ा लेट हो गया क्योंकि रास्ते में जाम लगा हुआ था इसलिए लेट हो गया मैं बहुत अखर रहा है तो फिलाल मैं आपको लेकर आगया हूं गौरी कुन की तरह और यहां जो गर्म पानी का कुंड है वो मैं आपको दिखाने वाला हूं तो यह वाला रास्ता गौरी कुन लेकर जाता है इसकी इस पर जो रास्ता है तो पुरा किदान ट्रेकिंग का रास् तो यहां से चलते हैं सिधा सिधा गौरी कुण के लिए और गौरी कुण में जो गर्म पानी का जो श्रोत है वो दिखाएंगे जहां से गर्म पानी निकलते है